नमस्कार, अगर आप एक एनपीएस कर्मचारी हैं, आप एक सरकारी कर्मचारी हैं और एनपीएस स्कीम के तहत आप प्रति माह कंट्रीब्यूशन देते हैं तो ऐसी स्थिति में आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एनपीएस के अंतर्गत आपका जो कंट्रीब्यूशन जमा किया जाता है उसको अगर आप समय से पहले निकालना चाहते हैं तो उसकी क्या प्रक्रिया रहती है और कितना पैसा आपको जमा राशि का कितना हिस्सा आपको कैश मिल जाता है और कितना आपको जमा रखना अनिवार्य होता है, इसकी हम संपूर्ण प्रक्रिया समझने का प्रयास करेंगे। उससे पहले हम ये समझते हैं कि ये एनपीएस है क्या। एनपीएस की फुल फॉर्म है नेशनल पेंशन स्कीम, यानी कि 2004 के बाद में जितने भी सरकारी कर्मचारी नियुक्त किए जाते हैं उन्हें एनपीएस के माध्यम से कंट्रीब्यूशन देना होता है और रिटायरमेंट के समय इसी के माध्यम से उन्हें पेंशन का लाभ दिया जाता है। एन, एन, एनपीएस एक पेंशन सिस्टम है जिसे न सिर्फ सरकारी कर्मचारी बल्कि व्यक्तिगत रूप से भी इसमें कोई भी कंट्रीब्यूशन या इन्वेस्ट कर सकता है। लेकिन हम बात करते हैं नेशनल पेंशन स्कीम सरकारी कर्मचारियों के लिए। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप 60 वर्ष की उम्र तक इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आज आप एक सरकारी कर्मचारी हैं तो उसकी सेवानिवृत्ति की उम्र है वो 60 वर्ष तक होती है। लेकिन अगर मान लीजिए कोई कर्मचारी जिसे 60 वर्ष की उम्र से पहले उसे Withdrawal करना हो तो उसके लिए क्या बाध्यताएं रहेगी, मतलब कितनी न्यूनतम सेवा की आवश्यकता होती है। अगर आप उस समय अपना पैसा Withdrawal करना चाहते हो तो कितना पैसा आपको रिटर्न के रूप में मिलेगा और इसकी क्या प्रक्रिया रहेगी, इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। मान के चलिए आप एक एनपीएस कर्मचारी है तो न्यूनतम रूप में ये माना जाता है कि अगर आप ज्वाइनिंग तिथि से यानी कि नियुक्ति तिथि से तीन वर्ष की सेवा पूर्ण कर चुके हैं तो एक नॉर्मल प्रक्रिया होती है, नॉर्मल एग्जिटिंग जिसे कहा जाता है। और अगर आप ये Withdrawal तीन साल की से पहले करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में उसे कहा जाता है प्री मैच्योर एग्जिटिंग। तो ऐसी स्थिति में हम दोनों को समझने का प्रयास करेंगे कि दोनों स्थिति में आपको कितना पैसा रिटर्न में मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मल एग्जिटिंग, यानी कि ऐसे एनपीएस कर्मचारी जिनको ज्वाइनिंग किए हुए यानी कि जिनकी नियुक्ति हुए तीन वर्ष से ऊपर हो चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में कोई भी कर्मचारी अगर अपने एनपीएस खाते को बंद करके उसे Withdrawal करना चाहता है तो ऐसी स्थिति में उसके लिए क्या कंडीशंस होगी।
अब एक इसमें दो कंडीशन होती है। अगर आपके जमा राशि, आपकी अगर जमा राशि, आपका कंट्रीब्यूशन कुल मिलाकर दो लाख रुपए से कम है, दो लाख रुपए से अगर कम है तो आप उस उन पैसों को एक साथ Withdrawal कर सकते हो। जैसे कि आपने ज्वाइनिंग की है 2020 में, आप उसे 2024 में, 25 में या 30 में उठाना चाहते हैं और आपकी जमा राशि, आपका जो कंट्रीब्यूशन है वो कुल दो लाख रुपए से कम है, तो ऐसी स्थिति में आपको वहाँ पर सारे पैसे उठाने का अधिकार होगा। वो सारा अमाउंट आप एक साथ Withdrawal कर सकते हो। उसके लिए आपको पेंशन फंड परचेज करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। पेंशन फंड का मतलब है कि कुछ राशि आपको वहाँ पर जमा की जाएगी जो आपको मंथली पेंशन के रूप में प्रदान की जाएगी। अब दूसरी कंडीशन, अगर आपकी जमा राशि दो लाख रुपए से ज़्यादा है, मोर देन टू लाख है, तो ऐसी स्थिति में आपको एक साथ Withdrawal करने का अधिकार नहीं मिलता है। उसके लिए आपको दो कंडीशंस होती है। दो, पहली कंडीशन ये होती है कि उसमें 40% हिस्सा आपको जमा रखना होता है, जिसे कहा जाता है पेंशन फंड परचेज करना, यानी कि आपको पर मंथ उसके हिसाब से पेंशन के रूप में राशि दे होगी। और उसके अलावा अगर दो लाख से ज़्यादा है तो ऐसी स्थिति में आपको उसका 60% हिस्सा आप एक साथ Withdrawal कर सकते हो। जैसे कि आपके 10 लाख रुपए जमा है, एक साथ 10 लाख रुपए है, तो ऐसी स्थिति में आपको 6 लाख रुपए तो आप एक साथ उठा सकते हो और 4 लाख रुपए आपको वहां पर जमा करने होंगे, जो मंथली पेंशन के रूप में आपको दिया जाएगा। ये तो है नॉर्मल एग्जिटिंग, जिसमें आपकी सर्विस को तीन साल से ज़्यादा हो गई है। दूसरी स्थिति होती है प्री मैच्योर एग्जिट, यानी अगर आपकी ज्वाइनिंग तिथि से तीन वर्ष नहीं हुए हैं तो ऐसी स्थिति में आपका जो जमा धन है उसका कितना पैसा आप उठा सकते हो और कितना पैसा आप वहां पर आपको जमा रखना होगा। प्री मैच्योर एग्जिट में क्या होता है कि अगर आपकी जमा राशि है वो एक लाख रुपए से कम है, मतलब तीन साल से पहले अगर आपकी सर्विस पूरी तीन साल नहीं हुई है और आपके पास ये दरअसल एक लाख रुपए जमा है या एक लाख से कम जमा है, तो आप एक साथ उन पैसों को Withdrawal कर सकते हो। आपको अलग से उसमें पेंशन फंड परचेज करने की आवश्यकता नहीं है, मतलब उसके लिए बिल्कुल भी अलग से उसमें जमा रखने की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरी स्थिति, यही स्थिति कि तीन साल से ज़्यादा नहीं हुए हैं, तीन साल भी नहीं हुए हैं और आपका जो धन है वो एक लाख रुपए से ज़्यादा है, more than one lakh rupees, ऐसी स्थिति में आपका अस्सी प्रतिशत जो धन होगा उसके लिए आपको 80 प्रतिशत हिस्सा है वो आपका जमा कर दिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में 20 प्रतिशत उसका हिस्सा है वो आप एक साथ Withdrawal कर सकते हो। तो यूँ समझ लीजिए कि अगर आप एक NPS कर्मचारी हैं तो अलग-अलग स्थितियों में आपको अलग-अलग पैसे मिलते हैं, यानी कि आप कितना पैसा जमा रख सकते हो और कितना पैसा एक साथ Withdrawal कर सकते हो। तो फ़ायदा है वो इस स्थिति में होता है, आपको तीन वर्ष हो गए हैं तो ऐसी स्थिति में ज़्यादा पैसा आपको दिया जाएगा और कम रखा जाएगा, ठीक है। और अगर आपको तीन साल से कम हुए हैं तो आपको ज़्यादा पैसा तो रखा जाएगा और कम पैसा दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।